limit x tend to 0 sign 3 x sign 5 x upon 7 x square जोट्योग हो गया क्या है, यहां sin 3 x लिखता है, यहां sin 5 x लिखता है अब एक x इतल ले जो, एक x इतल ले जाओ 7 कहीं भी रख लो, इतल रख ले, आशगा अब अगर यहाँ नीचे 3 आ जाएं और यहाँ नीचे 5 आ जाएं हमारा मसला लो चाहिए तो 3 by 3 से 3 से multiply divide इसको कर दो 5 से multiply divide इसको कर दो और ये 7 पॉना बहा लेगा अब यहां तो क्या हुआ ये जो उपर वाला 3 उपर वाला 5 इनको भी अलग कर लो और ये sin 3x upon 3x ये 1 हो चाहिएगा sin 5x upon 5x 1 हो चाहिएगा अब ये 15 और ये 7 final answer 15 upon 7 और ये हमार answer